मैं आज आप लोग के साथ इसका रिवीव वीडियो सेयर करने वाली हूँ जादा तर कस्टमर चाहते हैं कि गैस का फ्लो बहुत अच्छा से हो तो उसी हिसाब से ये वाला ओवन बहुत अच्छा होगा विल्कम बैक तो जोईतास केचेन एगेल मैं आज आप लोग को इसके बारे में बताऊंगी ये खरीदना सही रहेगा कि नहीं और इसके साइज के बारे में भी बताऊंगी क्योंकि इसका रोव साइज है वो यहाँ पे नहीं लिखा जाता है और इसमें कुछ-कुछ डीटल्स दिया है जैसे कि इसमें क्या आच्छा है जैसे लिखा है कि हाई स्पीड जांबो बर्नर हाई एफिसेंसी ब्रस बर्नर है और सुपेरियर टॉफएंड ग्लास टॉप भी है स्पेलपूप डिजाइन है यहाँ पर स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है जो सबसे इंपॉर्टेंट है हुआ है इसका प्राइज मैं यह मेट्रो पैसन करी से खरीदी थी इसलिए मुझे थोड़ा सा कम पढ़ा 6195 रुपीस पढ़ा हुझे अगर आप लोग अमाजों या फ से यहाँ पर मैनुविट वारेंटी कट दिया है, इसमें दो साल का वारेंटी के अंदर इसके बारे में पूरा डिटिल्स डिया गया है इसमें दो स्टेनलेeny स्टिल का प्लेट दिया है यह बहुत ही अच्छा है क्युंक्त कि कि अगर कुछ कुछ खाना गिर भी जाए तो इसको आप आसानीसे निकालके साप कर सकते हो ब्रतन के लिए另कि बनानाि के लिए एक छोटा सा शकान भी दिया लिया है और यह है बड़ा वाला बर्नर है यह 쭉 आ बर्न बर्नर स्टेल्स टील का जो प्लेट दिया हुआ था उसको हम सबसे पहले रखेंगे और उसके उपर जो स्टैंड है वो स्टैंड को रखेंगे यह स्टैंड काफी स्ट्राउंग है और यह है अन अफ करने के लिए जो नॉब हो और इसके द्वारा हम फ्रेम को कम और ज्यादा ऐसार है यह पाइप लगानी का जका भीक गानी का जगानी में यह तो तो आप कैसे भी करके अग्जस कर सकता है क्योंकि यह रिवाल्विंग है और इसका जो लेंथ है वो है 25 इंच और जो विट है वो 16 इंच और इसका जो हाइट है वो है 4 इंच आपका कोई दोस्ते अगर ओबन खषीद जा रहा है तो उनको यह वाला वीडियो से आर कीजिए ताकि जाने से पहले उनको भी कुछ इंफमिशन निन जाए और आप भी अगर लाइक नहीं की है तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब नहीं की है तो सब्सक्राइब कीजिए फृ